जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। मैं हूं Mayur Mogre. तो हम यहाँ पर जो चैप्टर वाइज Polity के MCQs हैं उनको कवर कर रहे हैं और ये आपको एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा जो है वो दिलाने वाले हैं। और यहाँ पर हमारा Parliamentary एंड फेडरल स्ट्रक्चर, ये जो दो चैप्टर है इसको कंबाइन करके हम देखेंगे, क्योंकि दोनों में से बहुत ज़्यादा जो MCQs हैं वो निकलते नहीं है और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी देखा जाए तो ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा इस पर क्वेश्चंस पूछे गए हैं, इसीलिए दोनों को बैलेंस्ड करके यहाँ पर दोनों जो है हम एक ही साथ देखेंगे। और प्रीवियस जो चैप्टर है, क्योंकि फर्स्ट सेक्शन जो है हमारा वो ऑलरेडी कंप्लीट हो गया है, जहाँ पर हमने, अ, जो स्टार्टिंग से हिस्टोरिकल बैकग्राउंड से लेकर तो अमेंडमेंट ऑफ the constitution जो है सारा उसमें कवर किया हुआ है। वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देखिए, जितने भी वीडियोस है अगर आपने नहीं देखे तो ज़रूर देखिए, उससे आपका Polity में जो, अ, एक पकड़ है वो बहुत स्ट्रांग हो जाएगी। तो इसीलिए ये जो हम यहाँ पर सीरीज़ ले रहे हैं इसके थ्रू आपका Polity इतना स्ट्रांग हो जाएगा, इतना स्ट्रांग हो जाएगा कि आपको फिर Polity जो है वो ऐसा लगेगा, क्योंकि Polity एक ऐसा सब्जेक्ट है जहाँ पर आप पूरे मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। मतलब समझ लीजिए कि 25 अगर क्वेश्चंस आ रहे हैं उसमें से कम से कम 24 क्वेश्चन आपको आने ही चाहिए, तब जाकर आपका जो बाकी के सब्जेक्ट्स है वो इंक्लूड करके आपका सिलेक्शन के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो आप सीरियस एस्पिरेंट हो तो सबसे बड़ा टारगेट जो है हमारा Polity जो है वही रहना चाहिए, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर पीडीएफ जो है इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगी, तो टेलीग्राम चैनल आप Mayur Mogre आपको सर्च करना है और यहाँ पर फॉलो करना है। चलिए आते हैं पहले क्वेश्चन पर। यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, consider the following statements regarding parliamentary form of government. जैसा मैंने आपको बोला कि यहाँ पर इंग्लिश में भी दिया हुआ है और जो हिंदी मीडियम से पढ़ाई कर रहे हैं वो यहाँ पर हिंदी में भी प्रश्न को पढ़ सकते हैं, है ना, तो मतलब समझने में, अ, सही हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको Parliamentary form of Government जो है उसके बारे में कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं और जैसा कि ट्रेंड चल रहा है UPSC का कि भाई only one statement is correct, only two statements are correct, तो ऐसे ही यहाँ पर क्वेश्चंस मैं सेट कर रहा हूँ। तो पहला यहाँ पर स्टेटमेंट है कि दो सेपरेट सेंटर्स रहते हैं, काय में Parliamentary form of Government की बात हो रही है, ठीक है। Parliamentary form of Government में दो सेपरेट सेंटर्स होते हैं of power, one being executive and दूसरा जो है वो लेजिस्लेचर रहता है, ठीक है। दूसरा अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो हेड ऑफ द गवर्नमेंट, यहाँ पर हेड ऑफ द गवर्नमेंट जो है वो डिफरेंट रहता है from head of the state. और तीसरा जो स्टेटमेंट है वो है कि ओथ जो है सिक्रेसी ऑफ मिनिस्टर्स यहाँ पर किसके द्वारा एडमिनिस्टर की जाती है, प्राइम मिनिस्टर, प्रधानमंत्री के द्वारा। और चौथा है कि Parliamentary सिस्टम ऑफ Government जो है ये एक सब टाइप है रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी का। अब इसमें से आपको बताना है कि भाई कितने स्टेटमेंट्स यहाँ पर सही है। देखिए आपको समझने के लिए मतलब कैसे क्वेश्चंस को टैकल करना है ये भी ज़रूरी है, क्योंकि ये जो प्रोसेस है इसके थ्रू हम ये भी देखेंगे कि कैसे आप क्वेश्चंस को टैकल कर सकते हो और कैसे एक्यूरेसी पर पहुंच सकते हो।
सबसे पहले तो हमें ये पता रहना चाहिए कि भाई दो separate centre of power, executive और लेजिस्लेचर, ये Parliamentary form of Government में रहते हैं क्या, है ना। मतलब क्या है, सेंटर ऑफ पावर है क्या ये, सेंटर ऑफ पावर। हमारे हमारे यहाँ पर क्या है, हमारे यहाँ पर सेपरेशन ऑफ फंक्शंस है। सेपरेशन ऑफ फंक्शंस क्या है ना, यहाँ पर आपको कंफ्यूजन नहीं होना है सेपरेशन ऑफ पावर और सेपरेशन ऑफ फंक्शन में। सेपरेशन ऑफ पावर बेसिकली क्या होता है, सेपरेशन ऑफ पावर होता है कि जो लेजिस्लेचर है और एग्जीक्यूटिव है और जो जुडिशरी है, जो तीन ऑर्गन्स है हमारे, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी, ये तीनों ऐसे सेपरेट किए गए हैं, ऐसी उनकी पावर सेपरेट की गई है कि दोनों तीनों अपने अपने इसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकते हैं एक दूसरे के इसमें। लेकिन हमारे यहाँ पर क्या है, हमारे यहाँ पर जो हमें देखने को मिलता है भाई, एग्जीक्यूटिव है, लेजिस्लेचर है और जुडिशरी है। इसमें अगर आप देखोगे तो कई बार जो जुडिशरी है उसका काम क्या है कि संवैधानिक तौर पर चीज़ें हुई है या नहीं उसी को देखना। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि जुडिशरी जो है वो कानून लेकर आती है, जो कि किसका काम है, जो लेजिस्लेचर का काम है। कई बार ऐसा होता है जो एग्जीक्यूटिव है वो कानून लेकर आता है, जो कि किसका काम है, लेजिस्लेचर का काम है। अब एग्जीक्यूटिव कानून कब लेकर आता है, हमने देखा हुआ है जो ऑर्डिनेंस होता है, है ना, ऑर्डिनेंस जो होता है उसके तहत हमें देखने को मिलता है कि भाई ये लेकर आ गए हैं, जो कानून है वो लेकर आ गया है, है ना। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे दो separate centres of power being executive and the other being legislature, जी नहीं, ये बिल्कुल भी नहीं हो सकता है। ये मतलब तो सीधे तरीके से हम यहाँ पर इसको क्रॉस कर सकते हैं, है ना। दूसरा अगर हम देखते हैं head of the government different होता है हेड ऑफ द स्टेट से। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे Parliamentary form of Government मतलब कौन सी हमारी है जो हमारे यहाँ पर चल रही है। तो इसमें अगर आप देखोगे तो जो हेड ऑफ द गवर्नमेंट कौन होता है, हेड ऑफ गवर्नमेंट वो होते हैं प्राइम मिनिस्टर, और हेड ऑफ स्टेट्स कौन होते हैं, ये होते हैं प्रेसिडेंट, है ना। तो ये Parliamentary form of Government में बिल्कुल हमें देखने को मिलता है। देन ओथ जो है सिक्रेसी की मिनिस्टर्स की, ये कौन एडमिनिस्टर करता है, प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री क्यों ओथ सिक्रेसी की लेंगे, क्यों लेंगे वो ओथ जो होती है सिक्रेसी की, उनके द्वारा बिल्कुल नहीं ली जाती है। प्रधानमंत्री तो खुद ओथ लेते हैं ना सिक्रेसी की, तो वो क्यों दूसरे मंत्रियों की सिक्रेसी की ओथ जो है वो दिलाएंगे। हाँ, चुप रहने को जरूर बोलते हैं, लेकिन ओथ जो है वो संवैधानिक तौर पर नहीं दिलाते हैं। तो यहाँ पर ये जो स्टेटमेंट है ये भी हमारा क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। And then parliamentary system of government जो है ये सब टाइप है रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी का। पार्लियामेंट में क्या होता है, पार्लियामेंट में जो हमारे यहाँ पर वेरियस कॉन्स्टिट्यूएंसीज है, वेरियस हमारे पर कॉन्स्टिट्यूएंसीज देखने को मिलती है। इन कॉन्स्टिट्यूएंसी में से समझ लीजिए यहाँ पर सौ लोग हैं, इसमें से एक रिप्रेजेंटेटिव जाएगा, इधर सौ लोग हैं, इसमें से एक रिप्रेजेंटेटिव जाएगा। तो ऐसे करते हुए हमारे यहाँ पर 545 या 543 रिप्रेजेंटेटिव जो है वो पार्लियामेंट में जाते हैं।
और फिर जो जिन लोगों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं उनके हित के लिए चीज़ें हो रही है या नहीं, उनके हित के लिए कानून लाए जा रहे हैं या नहीं, उसको यहाँ पर देखा जाता है। तो मतलब क्या है कि जो रिप्रेजेंटेटिव फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है वही चीज़ हमें Parliamentary form of Government में देखने को मिलती है, है ना। तो यहाँ पर ये चीज़ बिल्कुल सही हो जाती है। तो यहाँ पर only two statements are correct जो है वो इसका सही जवाब रहेगा, है ना, बिल्कुल आसान है। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि भाई दो सेपरेट सेंटर ऑफ पावर यहाँ पर नहीं है भाई, हमारे यहाँ पर सेपरेशन ऑफ फंक्शंस है, है ना, सेपरेशन ऑफ फंक्शंस हमारे यहाँ पर देखने को मिलता है, दो सेंटर ऑफ पावर नहीं होते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है, ठीक है। Presidential form of government, parliamentary system जो है ये आपको ध्यान में रखना है, दोनों म्यूचुअल तौर पर दोनों साथ में आकर यहाँ पर काम कर रहे हैं, तो इसीलिए यहाँ पर फर्स्ट स्टेटमेंट जो है गलत हो गया है। सेकंड जो है बिल्कुल जैसा मैंने आप, आपको एक्सप्लेन किया, थर्ड यहाँ पर गलत हो जाता है एंड फोर्थ यहाँ पर बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर क्या होगा, दो only two statements are correct, ये इसका सही जवाब हमें देखने को मिलेगा। अब देखिए MM Academy App अगर आपने डाउनलोड नहीं किया तो ज़रूर कीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको वेरियस कोर्सेज देखने को मिलते हैं जो आपको एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा फायदा दिलाते हैं। देखिए क्या है ना कि हम अक्सर ये सोचते हैं कि कल पढ़ाई शुरू करेंगे, कल पढ़ाई शुरू करेंगे, और ये पढ़ाई कभी शुरू होती ही नहीं है। और फिर आप भी अनजाने में, क्योंकि देखिए जो भी फॉर्म भर रहे हैं, 10 लाख लड़के अगर फॉर्म भर रहे हैं, 15 लाख लड़के अगर फॉर्म भर रहे हैं, तो इसमें से हम जो कहते हैं कि भाई हज़ारों में बच्चे हैं जो सीरियस एस्पिरेंट्स होते हैं, जो सीरियसली पढ़ाई करके वहाँ पर जा रहे हैं। तो ये जो होता है वो क्या जानबूझकर ऐसे सोच रहे हैं कि नहीं मुझे सीरियस एस्पिरेंट नहीं बनना यार, मैं सीरियसली पढ़ाई नहीं करना चाहता हूँ या करना चाहती हूँ, मैं तो अनसी मतलब बिना सीरियस होकर देना चाहती हूँ, ऐसा जानबूझ के करते हैं कि नहीं? वो हो जाता है यही चीज़ों की वजह से कि कल पढ़ाई शुरू करेंगे, कल पढ़ाई शुरू करेंगे, कल पढ़ाई शुरू करेंगे। एक ओवरव्यू पढ़ लिया, ऊपरी ऊपरी तरीके से पढ़ लिया, उसको नीचे जाके समझा नहीं, और फिर उसके बाद प्रॉब्लम जो है उसी तरीके से अराइज होते हैं कि सीरियस एस्पिरेंट रहते नहीं है और फिर सिलेक्शन होता नहीं है। अपने पाँच पाँच छः छः साल जो है वो पूरे ख़राब कर देते हैं और फाइनली सिलेक्शन ना होने की वजह से फ्रस्ट्रेशन में आ जाते हैं। तो ये अगर आपको नहीं करना है, अगर सही तरीके से आपको स्ट्रेटेजी फॉलो करनी है, सही तरीके से आपको अगर गाइडेंस चाहिए, तो MM Academy App download जो है वो ज़रूर कीजिए। पर्सनल गाइडेंस अगर आपको चाहिए, पर्सनल कोच के तौर पर मैं आप चाहते हो कि मैं आपका पर्सनल कोच बनकर आपको गाइड करूँ, तो nine zero two one seven eight one seven seven zero इस नंबर पर व्हाट्सएप ज़रूर कीजिए। बाकी G S one two three four सभी कोर्सेस आपको वहाँ पर देखने को मिलेंगे। प्रीलिम्स मेन दोनों ओरिएंटेड है, हाईएस्ट क्वालिटी कंटेंट है, इसी तरीके से समझ समझ के चीज़ें जो है वो बिठाई गई है, तो हाईएस्ट क्वालिटी कंटेंट है, मज़ा आ जाएगा आप सभी को। तो डाउनलोड करना मत भूलिएगा और वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए, क्योंकि, अ, मेहनत से वीडियोस जो है वो बनते हैं, आपके लाए जाते हैं, तो शेयर ज़रूर कीजिए वीडियोस को।
चलिए नेक्स्ट इस पर आते हैं। अब यहाँ पर क्या बात की जा रही है, यहाँ पर बात की जा रही है कि आपको यहाँ पर प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है उसके बारे में कुछ स्टेटमेंट दिए गए। चलो भाई, Parliamentary form of government हमने देख लिया, अब प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट पे चलते हैं। तो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के बारे में क्या स्टेटमेंट दिए गए हैं? प्रेसिडेंशियल सिस्टम में प्रेसिडेंट जो है वो गवर्न करता है on the advice of cabinet या फिर smaller body called kitchen cabinet. इसके बोलने पे या इसके एड एंड एडवाइस पर जो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है उसमें राष्ट्रपति काम करता है। दूसरा है कि प्रेसिडेंट जो है वो हाउस को डिसॉल्व नहीं कर सकता है of representative in case of presidential form of government. जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स है उसको डिसॉल्व वो नहीं कर सकता है। तीसरा है कंट्रीज जैसे कि यूएसए हो गया, इंडोनेशिया हो गया, ब्राजील हो गया, पेरू हो गया, are examples of full presidential system. यहाँ पर देखिए क्वेश्चन जो इंक्लूड किया है मैंने, इसमें आपको किस तरीके से जो UPSC है वो आपको फंसा सकता है ये आपको देखने को मिलेगा, और कैसे टैकल करना है यहीं से आपको सीखने को मिलेगा। देखिए क्या होता है ना कि आपको भले ही ये जो दूसरा स्टेटमेंट है ये शायद हो सकता है कि आपको पता हो, अगर आपने नॉर्मल भी पढ़ाई की हुई है, है ना, अगर आपने नॉर्मल भी पढ़ाई, सिर्फ किताबी अगर आपने पढ़ ली है तो भी आपको ये जो स्टेटमेंट है वो समझ में आ जाएगा कि भाई ये सही है या गलत है। तो यहाँ पर प्रेसिडेंट जो है वो डिसॉल्व नहीं कर सकता है हाउस को, प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में कैसे करेगा, है ना, क्योंकि हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स जो है वो तो अलग तरीके से काम करता है। यहाँ पर जो separation of function, separation of power है वो बेसिकली काम करती है कि भाई लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव जो है वो अपना अपना तरीके से काम कर रहे हैं, दोनों का एक में एक में हस्तक्षेप जो है वो बिल्कुल नहीं होता है। तो सेपरेशन ऑफ पावर जो यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है, तो ये बिल्कुल यहाँ पर क्या हो जाता है, सही हो जाता है, है ना। अब यहाँ पर ये स्टेटमेंट अगर आपको पता भी हो तो भी कंफ्यूजन आपको किस में होगा, थर्ड स्टेटमेंट, क्योंकि अभी स्टेटमेंट ऐसे नहीं आते ना, वन और टू, टू और थ्री, वन थ्री थ्री, ऐसे नहीं आते। अब आते हैं कि only one statement correct, two statement, three statement, ऐसे आते हैं। तो अब भाई करेंगे तो करेंगे क्या, कैसे पता चलेगा? तो यहाँ पर अगर आप देखो कंट्रीज जैसे कि यूएसए, इंडोनेशिया, ब्राजील, पेरू, ये इससे पहले आप ये देखिए प्रेसिडेंशियल सिस्टम में प्रेसिडेंट जो है वो advice of cabinet, advice of cabinet पर काम करता है। ये कहाँ पर होता है, हमारे, अगर हम हमारे यहाँ पर देखें, देखिए क्या है ना, जब भी कोई और देश के बारे में या और जो व्यवस्था बनी हुई है किसी और देश में उस पर अगर सवाल पूछा जाए तो हमारी जो व्यवस्था है उस पर से आप आकलन लगाइए कि वो सही होगा या गलत होगा। हमारे यहाँ पर Parliamentary form of government है, हमारे यहाँ पर जो प्रेसिडेंट है वो एड एंड एडवाइस पर काम करते हैं, किसके, council of ministers headed by prime minister. तो अब जब इनके एड एंड एडवाइस पर ये काम कर रहे हैं और ये काय में काम कर रहे हैं, Parliamentary form of government में काम कर रहे हैं, तो भाई प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में वो कैसे काम कर सकते हैं? तो इसलिए गलत हो जाता है, है ना। ये भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। अब आते हैं भाई तीसरा, ये तो फैक्चुअल है, ये कैसे प-, पता लगा है? तो countries like USA, Indonesia, Brazil, Peru are example of full presidential system. अब इसमें आपको देखना है कि भाई किसी कंट्री के बारे में आपको पता है क्या, किस कंट्री के बारे में पता है? यूएसए के बारे में 101% आपको पता होगा, है ना। यूएसए के बारे में 100% पता होगा कि हाँ भाई ये यूएसए जो है वो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। अगर ये भी आपको नहीं पता है तो फिर आपकी पढ़ाई बहुत खोखली है, उसको और फर्निश करने की ज़रूरत है, क्योंकि दो जो दिए जाते हैं कि proper parliamentary form of government तो हमें देखने को मिलता है UK, and proper presidential form of government देखने को मिलता है यूएसए। तो ये जो चीज़ें हैं वो तो आपको बेसिक चीज़ें पता रहनी ही चाहिए। और दूसरा अगर हम देखते हैं तो ये सही है या गलत है कैसे पता लगाए? देखिए ट्रिक कैसे लगानी है आपको यहाँ पर। जब भी कोई स्टेटमेंट को गलत करना होता है तो ज़्यादा फैक्ट उसमें डाला जाता है, उसको जनरल स्टेटमेंट नहीं बनाया जाता, उसको एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्टेटमेंट बनाया जाता है। लेकिन यहाँ पर आप देखिए क्या ये फैक्चुअल स्टेटमेंट है या ऑर्डिनरी एक प्लेन जनरल स्टेटमेंट है। तो आपको ध्यान से, अगर आप यहाँ पर देख के बोल रहे होंगे यार सर यहाँ पर तो कंट्रीज के नाम दिए हुए हैं तो ये तो स्पेसिफिक क्वेश्चन हो गया, ये तो फैक्चुअल क्वेश्चन हो गया, ये तो डेटा वाला क्वेश्चन हो गया, लेकिन आप गलत हो। यहाँ पर आपको ध्यान देना है एक्सेट्रा पर भी। एक्सेट्रा मतलब क्या कि भाई ऐसे ही और अन्य देश भी। तो जब ऐसा आ गया तो जनरल स्टेटमेंट हो गया नहीं। अब जनरल जब स्टेटमेंट हो गया तो भाई ये सही रहेगा या गलत रहेगा? सही ही रहेगा। समझ में आ रहा है आपको कैसे टैकल करना है, कैसे माइंड को शार्प रखना है, कैसे माइंड को अटेंटिव अलर्ट रखना है, जिससे कि आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर सको, अटेम्प्ट कर सको। तो यहाँ पर भी ओनली टू स्टेटमेंट जो है वो हमें सही देखने को मिलते हैं। तो जैसा मैंने आपको बोला कि भाई सेपरेशन ऑफ पावर है, है ना, सही तरीके का सेपरेशन ऑफ पावर यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। बाकी डिसॉल्व नहीं कर सकते हैं, ये भी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाता है। नेक्स्ट इस पर बढ़ते हैं। फ्रेमर जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के, ठीक है, फ्रेमर जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के, उन्होंने पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट जो है उसको अडॉप्ट किया। बिकॉज क्यों, क्यों अडॉप्ट किया, क्या उसके पीछे का कारण था? तो ये तो बेसिक चीज़ है कि भाई हमें उसकी जानकारी थी, क्योंकि 1909 से, उससे ही पहले से, लेकिन समझ लीजिए 1909 से इंडियन जो है वो भी बहुत अच्छे तरीके से समझने लगे इस व्यवस्था को, है ना, समझने लगे। फिर उसके बाद उनका जो इन्वॉल्वमेंट है और ज़्यादा बढ़ता गया, खास तेज़ी से बढ़ता गया। तो ये चीज़ है। तो पहला जो स्टेटमेंट है कि भाई ये सिस्टम को समझते थे, है ना, तो ये तो मतलब बिना देखे भी हम बोल सकते हैं कि हाँ भाई ये सही है। उनको डेफिनेटनेस चाहिए थी पॉलिसीज़ में, कि पॉलिसीज़ जो है वो डेफिनेट तरीके से आए, है ना। मतलब क्या है, नियतियों में निश्चितता चाहिए थी कि भाई वो बनी रहे। अगर कोई पॉलिसी सरकार लेकर आई है तो वो पॉलिसी जो है वो बरकरार रहे, वो बंद ही ना हो, वो ख़त्म ही ना हो।
हमारे यहाँ पर क्या है? हमारे यहाँ पर Parliamentary form of Government है, Parliamentary form of Government. अब Parliamentary form of Government में होता क्या है, एक सरकार आती है, है ना, सरकार आती है। अब ये जो सरकार है किस बेसिस पर आती है कि भाई आपको मेजोरिटी है या नहीं, मतलब अगर 500 सीट्स है तो आपको 251 सीट्स आपके पास है या नहीं, है तो आपकी सरकार बनेगी। अगर नहीं है, समझ लीजिए अगर 200 सीट्स है तो क्या सरकार बनेगी ही नहीं? बनेगी ना, अगर वो किसी और पार्टी के साथ कंबाइंड हो जाती है, है ना, अलायंस बनाती है, और 50 जो है वो उस पार्टी से सीट जो है, जिस, जिस भी पार्टी के पास 50 सीट्स होगी, 51 सीट्स होगी, वो उनके साथ मिलकर अलायंस बना रही है। तो यहाँ पर उन्होंने क्या बनाई, सरकार बना ली। अब ये जो सरकार यहाँ पर बनी है, इस सरकार ने कोई पॉलिसी लाई, ठीक है। अब ये पॉलिसी, अब यहाँ पर पॉलिसी लेकर आए। अब क्या हो रहा है कि 5 साल का टेन्योर रहता है, लेकिन हुआ ऐसा कि 5 साल के पहले ही जो ये 50 जो दूसरी पार्टी थी उन्होंने अपना समर्थन खींच लिया। समर्थन खींच लिया तो मतलब सरकार जो है वो क्या हो गई, गिर गई। सरकार गिर गई, दूसरी सरकार आई, दूसरी सरकार आई, उन्होंने पॉलिसी बदल दी। मतलब ये निश्चितता पॉलिसी में है क्या? नहीं है। मतलब Parliamentary form of Government में निश्चितता, डेफिनेटनेस नहीं रह सकती है, है ना। और ये स्टेटमेंट इसलिए क्या हो जाता है, गलत। Preferred harmony between legislature and executive in place of separation of power, कि भाई प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में क्या होता है, सेपरेशन ऑफ पावर होता है प्रॉपर तरीके का, जहां पर लेजिस्लेटिव एग्जीक्यूटिव एकदम अलग-अलग होते हैं। लेकिन Parliamentary form of Government में क्या होता है कि सेपरेशन ऑफ फंक्शंस हमें देखने को मिलता है, जहां पर एक दूसरे के साथ हार्मोनी में ये लोग काम करते हैं। तो मतलब बिल्कुल सही हो जाता है। रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट चाहिए थी, हाँ भाई रिस्पॉन्सिबल मतलब जनता जो है उनको रिस्पॉन्सिबल रहे, अकाउंटेबल रहे, तो ये तो बिल्कुल सही है। एंड इंडियन सोसाइटी होमोजीनियस है, भाई होमोजीनियस है क्या इंडियन सोसाइटी? होमोजीनियस मतलब क्या है, सब एक जैसे, ऐसा है क्या? नहीं, अलग अलग है, हेट्रोजीनियस सोसाइटी है हमारी, है ना। तो इसलिए क्या है यहाँ पर फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है, सॉरी दूसरा स्टेटमेंट गलत है, फर्स्ट सही है, दूसरा गलत है और फिर पांचवा गलत है। तो यहाँ पर गलत कौन से हैं, करेक्ट कौन सा स्टेटमेंट है ये पूछा गया है। तो करेक्ट है 1 3 एंड 4, 1 3 4, तो बी इसका सही जवाब हमें देखने को मिलता है। क्लियर है, समझ में आया कैसे आपको टैकल करना है? देखिए इस हिसाब से आपको यहाँ पर चीज़ों को देखना है। तो जैसा मैंने आपको बोला सेकंड गलत है एंड फिफ्थ गलत है, मैंने क्यों गलत है वो भी एक्सप्लेन किया अभी आपको। नेक्स्ट यहाँ पर आते हैं, चेंजिंग द एरिया और boundary of any state require a special majority in the parliament. आपको कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, दो ही स्टेटमेंट है।
यहाँ पर कोई भी अगर बाउंड्री स्टेट की अगर उसको चेंज करना है, राज्य की बाउंड्री को चेंज करना है, तो स्पेशल मेजोरिटी की आपको रिक्वायरमेंट होती है पार्लियामेंट में। अब हमारे यहाँ पर वेरियस तरीके के मेजोरिटीज़ हैं। सिंपल मेजोरिटी भी हमें देखने को मिलता है, देन उसके बाद इफेक्टिव मेजोरिटी है, है ना, देन उसके बाद स्पेशल, स्पेशल मेजोरिटी है, देन उसके बाद एब्सोल्यूट मेजोरिटी है। अब इनमें फ़र्क क्या है? सिंपल मेजोरिटी मतलब होता है fifty percent, fifty percent plus one of present and voting. Present and voting मतलब समझ लीजिए कि पचास लोग अगर प्रेजेंट हो, हाउस सौ लोगों का हो, ठीक है, हाउस हंड्रेड लोगों का है, उसमें से पचास लोग प्रेजेंट है, ठीक है, और उसमें से भी चालीस लोग वोट करना चाह रहे, दस लोग वोट ही नहीं करना चाह रहे। तो अब सिंपल मेजोरिटी मतलब क्या रहेगा? ट्वेंटी वन वोट, सिर्फ ओनली ट्वेंटी वन वोट्स। तो ट्वेंटी वन वोट जिसको मिलेंगे या उससे ज़्यादा मिलेंगे वो पार हो जाएगा। तो ये होता है सिंपल मेजोरिटी। इफेक्टिव मेजोरिटी मतलब क्या? Effective strength of the house. जैसे समझ लीजिए कि हाउस की स्ट्रेंथ है फाइव फोर्टी फाइव, ठीक है, लेकिन समझ लीजिए कि उसमें से पाँच लोग जो है, उसमें पाँच लोग उन्होंने कुछ रिज़ाइन कर लिया या किसी की डेथ हो गई, तो इसलिए अब एक्चुअल स्ट्रेंथ जो है वो फाइव फोर्टी की ही हमें देखने को मिलेगी। कितने की देखने को मिलेगी? फाइव फोर्टी की ही हमें देखने को मिलेगी। तो जब फाइव फोर्टी की यहाँ पर स्ट्रेंथ है तो भाई साहब इसका फिफ्टी परसेंट प्लस वन, ठीक है, तो ये होती है इफेक्टिव स्ट्रेंथ। देन आता है special majority. Special majority two third of present and voting, two third है ना, टू थर्ड हो गया। देन उसके बाद यहाँ पर आता है एब्सोल्यूट, मतलब टोटल स्ट्रेंथ जितनी हो उसका फिफ्टी परसेंट प्लस वन। ये बेसिकली काय में यूज होती है एब्सोल्यूट मेजोरिटी? सरकार बनाने के लिए। स्पेशल मेजोरिटी अगर संविधान में हमें कोई बदल करने हैं, संविधान में अगर कोई चेंजेस करने हैं तो इफेक्टिव मेजोरिटी, स्पेशल मेजोरिटी। और इफेक्टिव मेजोरिटी अगर आ, जो स्पीकर होते हैं लोकसभा के, मतलब ये जो प्रोमिनेंट लोग हैं, जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है, उनको रिमूव करना है तो इफेक्टिव मेजोरिटी। सिंपल मेजोरिटी बाकी सारे इसमें सिंपल मेजोरिटी काम आती है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे, आप बोलोगे भाई स्पेशल मेजोरिटी लगेगी यहाँ पर स्टेट की बाउंड्री को चेंज करने के लिए। याद कीजिए आर्टिकल थ्री जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, है ना, सिंपल मेजोरिटी लगती है, सिंपल मेजोरिटी। लेकिन फर्क क्या है कि इसके इंट्रोडक्शन के लिए राष्ट्रपति की परमिशन लगती है, है ना, तो ये गलत हो जाता है स्पेशल मेजोरिटी में। पार्लियामेंट जो है एम्पावर्ड है legislature any subject of the state list if Rajya Sabha passes a resolution. Parliament empowered है कि जो स्टेट लिस्ट है उसमें कोई भी अगर चीज़ हो, सब्जेक्ट जो दिए हुए हैं, क्योंकि स्टेट लिस्ट में वही सब्जेक्ट्स है जिस पर एक्सक्लूसिवली राज्य सरकारें ही कानून बना सकती है, लेकिन पार्लियामेंट अगर चाहे तो वो भी बना सकती है अगर राज्यसभा उसको रिजोल्यूशन पास करती है तो। बिल्कुल सही है साहब, तो यहाँ पर भी इसका सही जवाब रहेगा। ठीक है, तो अभी मैंने आपको पूरा एक्सप्लेन कर दिया है। नेक्स्ट इस पर बढ़ते हैं। काफ़ी फैक्चुअल क्वेश्चन है कि statement union unitary feature of Indian constitution. Indian भारतीय संविधान के यहाँ पर नॉर्मली यूनिटरी फीचर नहीं पूछे गए हैं, भारतीय संविधान में, ठीक है, भारतीय संविधान में कौन-कौन से यहाँ पर जो बेसिकली यूनिटरी फीचर है वो हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं। ठीक है, unitary features, single constitution of nation, supremacy of the constitution. देखिए सिंगल जो कॉन्स्टिट्यूशन होती है ये बेसिकली फेडरल स्ट्रक्चर में नहीं होती है, है ना। हमारा क्या है, फेडरेशन है, लेकिन क्या फेडरेशन ऐसा है कि स्टेट्स को बाहर निकलने की अनुमति है? जी नहीं। हम यूनाइट होकर आए? नहीं। तो यहाँ पर हमारा फेडरेशन किस तरीके का है कि भाई राज्य जो है वो हमने बनाए हैं और राज्य जो बने हुए हैं उनको बाहर जाने की परमिशन नहीं है। तो single constitution, supremacy of the constitution, emergency provisions, integrated judiciary. Integrated मतलब क्या होता है कि भाई यहाँ पर सबॉर्डिनेट कोर्ट्स है, यहाँ पर हाई कोर्ट्स है, यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट है। तो भाई सबॉर्डिनेट कोर्ट में आ रहे हैं हाई कोर्ट में जाएंगे, हाई कोर्ट में आ रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। इंटीग्रेटेड जुडिशरी, बाइकैमरलिज्म जो हमें लोकसभा एंड राज्यसभा देखने को मिलते हैं। देन उसका rigid constitution and all India services. तो भाई यूनिटरी फीचर क्या है, तो इसमें से तो काफ़ी सारी चीज़ें आपको पता ही है, काफ़ी फैक्चुअल है ये। तो यहाँ पर सारा का सारा मैंने पूरी लिस्ट जो है ना वो दी हुई है, पूरी लिस्ट है। तो यहाँ पर स्ट्रॉन्ग सेंटर है ना, single constitution, then flexibility of the constitution, no equality of state representation, emergency provision, single citizenship, integrated judiciary, all India services, integrated audit machinery. तो ये सारे के सारे जो है हमारे यहाँ पर यूनिटरी फीचर्स देखने को मिलते हैं। क्लियर है? तो ये फैक्ट्स है, इसमें मैंने पॉलिटिकल lectures में एक्सप्लेन किया हुआ है। यहाँ पर federal structure of Indian constitution को स्टेटमेंट्स आपको दिए गए हैं। तो भाई पहला है यहाँ पर कि रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन जो है नेसेसरी नहीं है, कंडीशन ऑफ फेडरलिज्म नेसेसरी नहीं है ये कि भाई रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन ही रहना चाहिए। फेडरलिज्म जो है रिकॉग्नाइज बेसिक फीचर, फेडरलिज्म को एज अ बेसिक फीचर जो है कॉन्स्टिट्यूशन का वो किया गया Bommai case by supreme court. आया ना भाई साहब, दो फैक्ट आ गए इसमें। प्रोविजन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन जो है related to federal features can be amended by special majority by parliament and with the consent of half of the state legislature by simple majority. जो फेडरल फीचर्स है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में उनको चेंज किया जा सकता है स्पेशल मेजोरिटी और हाफ ऑफ द स्टेट का रेटिफिकेशन भी लगेगा। तो ये भी बेसिकली अगर देखा जाए तो इतना कुछ टफ क्वेश्चन जो है वो नहीं है।
इसमें देखोगे तो रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन जो है नेसेसरी नहीं है, बिल्कुल है भाई साहब, रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन की ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है, है ना। रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन नहीं रहेगा तो फिर कैसे चलेगा यहाँ पर, फेडरल कैसे हम डिस्टिंग्विश करेंगे। देन उसके बाद यहाँ पर फेडरलिज्म जो है recognise basic feature of Indian constitution, बिल्कुल बेसिक फीचर जो है वो यहाँ पर माना गया हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, है ना, कि भाई बेसिक फीचर जो है वो यहाँ पर रहना चाहिए। एंड uh, कौन सा केस था ये, एस आर बोमई केस जो है सुप्रीम कोर्ट का, वो यहाँ पर देखने को मिला। प्रोविजन जो है कॉन्स्टिट्यूशन के रिलेटेड टू फेडरल स्ट्रक्चर, यहाँ पर consent of half the state ratification, जैसा मैंने आपको बोला कि भाई अगर हमारे संविधान में कोई भी चीज़ को चेंज करना है, अगर कोई भी चीज़ चेंज करनी है उसमें स्पेशल मेजोरिटी लगेगी, स्पेशल मेजॉरिटी लगेगी। अब ये अगर हमारे फेडरल स्ट्रक्चर को कुछ चेंज कर रहा है, जैसे कि जीएसटी था, जीएसटी ने क्या किया था कि भाई जितने भी टैक्सेस हैं उन सभी का समावेश इसमें किया जाएगा। अब उसमें ऐसे भी टैक्सेस थे जो राज्य सरकारें लगाती थी, मतलब फेडरल स्ट्रक्चर जो उसमें चेंजेस आ रहे हैं, तो मतलब अब यहाँ पर स्पेशल मेजोरिटी से पास तो करना ही पड़ेगा, प्लस हाफ स्टेट लेजिस्लेचर का रेटिफिकेशन भी लगेगा, ठीक है। हाफ मतलब टोटल अगर है हमारे यहाँ पर ट्वेंटी एट स्टेट्स है, तो फोर्टीन स्टेट्स जो है उनकी असेंबली ने इसको पास करना चाहिए, ठीक है। अब जो असेंबली है उन्होंने स्पेशल मेजोरिटी से पास करना चाहिए या सिंपल मेजोरिटी से पास करना चाहिए, ये आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है, क्योंकि बहुत ईजी है, ठीक है। ये आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है, क्लियर है। तो यहाँ पर हमारा वीडियो जो है वो खत्म होता है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, और MM Academy app download जरूर कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।